स्वागत है दोस्तों आप सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर के आया हूँ तीस बाय अड़तीस south फेसिंग का फर्स्ट फ्लोर डिज़ाइन, ठीक है। आ जाइए, मैं आपको हर एक कमरे से रूबरू कराता हूँ। आइए देखते हैं। चलिए, ये सामने ग्राउंड फ्लोर से आ जाने के बाद ये देखिए ग्राउंड फ्लोर का स्टेयर है, ठीक है। और फर्स्ट फ्लोर बन रहा है, ठीक। फर्स्ट फ्लोर में एंट्री करने पे, फर्स्ट फ्लोर जैसे आप एंट्री कीजिएगा, यहाँ आपको साढ़े तीन फीट का पहले पैसेज मिलेगा। साढ़े तीन फीट का पैसेज मिलेगा। एक इस फ्लैट, यहाँ पे इस ऊपर में दो फ्लैट बन रहा है, ठीक है। ऊपर में दो फ्लैट है, जो कि एक फ्लैट ये रहा आपको 2BHK का, एक फ्लैट इधर है और 2BHK का एक फ्लैट इधर है, ठीक है। आइए हम लोग एंट्री करते हैं और देखते हैं। ये देखिए साढ़े तीन फीट का यहाँ गेट छोड़ा गया है सीढ़ी के बाद। साढ़े तीन फीट का गेट एंट्री कीजिएगा। एंट्री करने के बाद आपको सबसे पहले ड्राइंग हॉल में हम लोग आएंगे। ड्राइंग हॉल है ये, ड्राइंग हॉल देख सकते हैं आप, जो कि ईस्ट फेस में एक चार साढ़े चार का विंडो दिया गया है, चार साढ़े चार का विंडो है। और ड्राइंग रूम से ये एक बेडरूम में है। बेडरूम में जाने का साढ़े तीन फीट का यहाँ गेट छोड़ा गया है। साढ़े तीन फीट के अंदर एंट्री कीजिए। ये रूम में आ गए हम लोग। रूम में कबोर्ड दे दिया गया है, कबोर्ड बन गया। ये देखते हैं ये कबोर्ड, अभी कबोर्ड कंप्लीट नहीं हुआ है, बन ही रहा है। आ, फिर इस रूम में भी आपको इस साइड से साढ़े चार बाय चार का विंडो दिया गया है। ये देखिए, ये रूम है, रूम ग्यारह तेरह साइज़ है। चलिए अब रूम से बाहर निकलते हैं। रूम से बाहर आने के बाद एक ये सामने में बेडरूम है, जो कि साढ़े तीन फीट इसका, साढ़े तीन बाई सात का ये गेट है, आप देख सकते हैं। साढ़े तीन और ये सात लिंटर तक साढ़े तीन बाई सात का यहाँ है। साढ़े तीन बाई सात के गेट से एंट्री करने के बाद आप रूम में एंट्री कर जाइएगा। रूम में एक इस साइड में है चार साढ़े चार का आपको विंडो, और एक आ, south साइड में है चार साढ़े चार का विंडो। इसमें भी कबोर्ड निकाल दिया गया है, अलमारी निकाला गया है, देख सकते हैं। और इसमें लिंटर के ऊपर डोर से ऊपर यहाँ छज्जी निकाला गया है, जो ऊपर अलमारी वगैरह कुछ बॉक्स उक्स बन जाएगा सामान वामान रखने के लिए।
ये दूसरा रूम में हम लोग थे। दूसरे रूम के बाद अब फिर हम लोग चलेंगे ड्राइंग हॉल में। ड्राइंग हॉल के बाद ये ड्राइंग हॉल है। ये ड्राइंग हॉल के बाद अब हम लोग किचन की तरफ़ चलते हैं। इसका किचन हो गया आपको। किचन के लिए अढ़ाई बाई, यहाँ देखिए, किचन के लिए ये अढ़ाई बाई अढ़ाई बाई सात का हाँ डोर छोड़ा गया है। अढ़ाई बाई साढ़े सात, अढ़ाई बाई सात का डोर है। ये किचन है। किचन का प्लेटफॉर्म देख सकते हैं आप। यहाँ सिंक बैठेगा। ये प्लेटफॉर्म है। अब विंडो दिया गया है तीन साढ़े चार का। ये विंडो तीन और साढ़े चार का है। इसमें भी इसमें देखिए, यहाँ पे कुछ सामान वामान रखने के लिए छज्जी टाइप का निकाल दिया गया है, जो कि ये भी बॉक्स वॉक्स बनेगा। और ये फ्रीज रखने का एरिया यहाँ पे देखिए, ये स्लैब यहाँ आने के बाद ये प्लेटफॉर्म किचन का, जैसे ये प्लेटफॉर्म आया है यहाँ से, ठीक है? ये प्लेटफॉर्म है, ये प्लेटफॉर्म यही ख़त्म, ठीक है? यहाँ के बाद ये फ्रिज का एरिया छोड़ा गया है। आप यहाँ पे आराम से फिर इतना अच्छा खासा एरिया है, जो फ्रिज आराम से रखा जाएगा, कोई दिक्कत परेशानी नहीं होगी। इसमें सारे में वुडन का काम होगा, नीचे में वुडन का काम होगा, फिर ऊपर ग्रेनाइट लगेगा ग्रेनाइट लगेगा और नीचे में पूरा मार्बल का काम होगा। आइए अब इसके टॉयलेट और बाथरूम की तरफ़ चलते हैं। टॉयलेट और बाथरूम ये सामने में देखिए, ये पहले एंट्री कर रहे हैं। ये अढ़ाई बाय ये भी अढ़ाई बाय साढ़े, अढ़ाई बाय सात का आपको डोर दिया गया है। और फर्स्ट में एंट्री करते समय आपको ड्रेसिंग है, ठीक है? आप ड्रेसिंग है, यहाँ पे ड्रेसिंग का सारा सामान रखा जाएगा। फिर एक गेट आपको यहाँ मिल जाए, मिलता है, जो कि अढ़ाई बाई सात का है। और टॉयलेट तो टॉयलेट ये देखिए, टॉयलेट के लिए ये जगह छूटा है, टॉयलेट बनेगा, ये टॉयलेट है। चलिए अब थोड़ा दूसरे flat में आपको दिखाते हैं। ये फर्स्ट 2BHK का साउथ फेसिंग flat है। इसमें भी हम लोग पहले ड्राइंग हॉल में एंट्री करते हैं। ये ड्राइंग हॉल है, ड्राइंग हॉल से ही सारा गेट दिया गया है, ड्राइंग हॉल से ही सारा गेट दिया गया है। उसके बाद एक यहाँ बेडरूम है। आइए हम बेडरूम में ले चलते हैं आपको। बेडरूम में गए, यहाँ पे एक साउथ में आपको आ, चार साढ़े चार का विंडो दिया गया है। और यहाँ आप देख सकते हैं ये वेस्ट है, ये वेस्ट साइड में पाँच साढ़े चार का विंडो दिया गया है। और फिर या इस रूम में डोर जहाँ से हम लोग एंट्री करते हैं उसके ऊपर एक छज्जा दिया गया है।
आइए, अब इस रूम के बाद हम लोग फिर ड्राइंग और डाइनिंग हॉल में एंट्री किए। यहाँ से एक बालकनी भी दिया गया, बालकनी का रास्ता दिया गया है। एक रूम ये है, यहाँ से टॉयलेट और ड्रेसिंग का जगह है। टॉयलेट और ड्रेसिंग का चलिए दिखाते हैं हम आपको। ये देखिए, ये पूरा ड्रेसिंग का एरिया है और ये टॉयलेट है, ठीक है। आइए, इसका दूसरे रूम में हम लोग चलते हैं। दूसरे रूम में जो कि साढ़े तीन बाई सात का गेट दिया गया है इसमें। और इस रूम में एंट्री करने के बाद इसका कबोर्ड बन रहा है। कबोर्ड में ही यहाँ नॉर्थ ईस्ट इसका कॉर्नर पड़ता है, इसीलिए इसमें छोटा सा पूजा घर बनाया जा रहा है, ठीक है। कब ये अलमारी में ही एक नॉर्थ ईस्ट का जो कॉर्नर था उसमें पूजा रूम बना दिया गया। और इस रूम के, इस रूम में भी आपको एक खिड़की है, ठीक है, जो कि इसमें भी पाँच साढ़े चार का है। इसमें भी बड़ा विंडो है, पाँच साढ़े चार का। और देख सकते हैं अभी लिंटर का काम हो चुका है यहाँ। अभी इसके ऊपर भी जा कर के मैं आपको पूरा प्रॉपर तरीके से दिखाऊंगा। आइए ऊपर चलते हैं। ये इसका स्टेयर है, ठीक है। ये अभी फर्स्ट लैंडिंग इसका ढलाया है। आइए, ये देखिए, अभी यहाँ पे इसका लिंटर और छज्जा ढला चुका है, जो कि ये देखिए यहाँ से हम लोग एंट्री किए थे। यहाँ पैसेज दिया गया है, एक पैसेज इधर है फ्लैट में जाने का, दूसरा पैसेज इसमें यहाँ एंट्री करने का, ठीक है। अगर आप पैसेज से आइएगा तो आप सबसे पहले ड्राइंग हॉल में आ जाइएगा। ड्राइंग कम डाइनिंग हॉल है ये। ड्राइंग कम डाइनिंग के सब बाद एक रूम, एक बेडरूम यहाँ है, जो कि अच्छा खासा साइज़ है, स्टैंडर्ड साइज़ है, ग्यारह तेरह साइज़ दिया गया है रूम का, ठीक है। और एक बेडरूम वहाँ है जो कि उसका भी साइज़ आपको ग्यारह तेरह है, स्टैंडर्ड साइज़ दिया गया है। और इसका ड्रेसिंग, ये ड्रेसिंग एरिया है और ये टॉयलेट का एरिया है, ठीक है। और सिमिलर दूसरा फ्लैट जो है हमारा 2BHK का, आप आइएगा सबसे पहले ड्राइंग हॉल में एंट्री कीजिएगा। ड्राइंग हॉल में एंट्री करने के बाद एक आपको आ, साउथ वेस्ट में इसका मास्टर बेडरूम दिया गया। साउथ वेस्ट में मास्टर बेडरूम है जिसमें आपको दो विंडो लगा हुआ है, ठीक है। आइए फिर उसके बाद डाइनिंग कम ड्राइंग में जब आ जाइएगा तो एक इसका मास्टर, इसमें एक और बेडरूम है, ये जो इसमें एक ही विंडो है। इसके वेस्ट में आप बालकनी का एरिया छोड़ा गया, जो कि आप देख सकते हैं। ये एरिया ये देख रहे हैं आप, ये बालकनी का एरिया है जो कि पैसेज दिया गया यहाँ से। ये पैसेज आप देख सकते हैं, ये पैसेज दिया गया है।
तो 2BHK का ये साउथ फेसिंग का दो flat है, ठीक है। आ, अगर आप लोगों को इसी तरह का और भी वीडियो देखना है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you.